दोस्तों आरबीआई का एक रूल्स है कि यहाँ पर अगर मानो आप लोग Personal Loan लिए हो, Personal Loan लिए हो, अनसिक्योर्ड है, अब से जो है नया रूल्स ये आया है कि अगर आप डिफॉल्टर हो, आप चुका नहीं पा रहे हो, चाहे आप कोई भी हो, स्टूडेंट्स भी अगर आप चुका नहीं पा रहे हो तो अब से जो है आपके घर वालों को चुकाना पड़ेगा ये पैसा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कुछ ऐसा ही जो है इन्फॉर्मेशन मुझे मिला है। कहाँ से मिला है, क्या है, सारा कुछ आप लोगों को देने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो पूरा एंड तक देखिए बिना स्किप किए हुए, नहीं तो आप लोगों को सही तरीके का जानकारी नहीं मिलेगा। दोस्तों अगर आप लोग नए हो, अभी तक सब्सक्राइब बटन प्रेस नहीं किए हो तो सभी से मैं रिक्वेस्ट करूँ सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करें। इससे क्या होगा, जो भी लोन रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा इंस्टेंटली आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर एक सब्सक्राइबर दोस्त की तरफ से मुझे ये न्यूज़ मिला कि आरबीआई के एक नया रूल्स है जो कि नया पब्लिश हुआ है। ऐसा है कि अगर Personal Loan नहीं दे पाते हो तो यहाँ पर आप लोगों के घर वालों को, पेरेंट्स को, जो भी है आपके घर वालों को ये पैसा चुकाना पड़ेगा एट एनी कॉस्ट, नहीं तो बहुत बुरा होगा। अब यहाँ पर जो चीज़ है, ये जो सब्सक्राइबर दोस्त ने मुझे इन्फॉर्मेशन दिया वो किसने, उसको कहाँ से मिला, उसको कहाँ से मिला? मैंने तो गूगल में सर्च किया, ऐसा कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर पता है कहाँ से मिला है ये न्यूज़, ये न्यूज़ मिला है आरबीआई का जो भी है नाम लेके गलत सलत काम करते हैं, और वो है एनबीएफसी का चवन्नी छाप एजेंट। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर चवन्नी छाप एजेंट का अब ये नया खेल है, ठीक है। यहाँ पर नया खेल ये है, आप लोगों को डराने के लिए ये बोला जा रहा है कि Personal Loan अगर आप पेमेंट नहीं कर पा रहे हो तो आपके फैमिली मेंबर्स को पेमेंट करना पड़ेगा एट एनी कॉस्ट। अगर नहीं करोगे तो आपका घर जो है नीलाम कर देंगे हम। तो मैंने ये सुना और सो, सोचा कि भाई ऐसा कोई भी रूल्स है क्या, तो मैंने थोड़ा सा रिसर्च किया, गूगल में जाके रिसर्च किया, ठीक है। तो गूगल में जाके रिसर्च करने के बाद ऐसा कोई भी मुझे कोई भी रूल्स देखने को नहीं मिला कि आरबीआई ने ऐसा कोई भी रूल्स कभी भी बनाया हुआ, हुआ है। ये जो भी रूल्स है ये चवन्नी छाप का खुद का रूल्स है, चवन्नी छाप का खुद का रूल्स है। अब यहाँ पर क्या है कि ये चीज़ अगर मानो उस बंदे के साथ हुआ है, ये आप लोगों के साथ भी हो सकता है, आप लोगों के पास भी ये मैसेज या फिर कॉल्स के थ्रू ऐसा बातें बोल सकते हैं कि आरबीआई का नया रूल्स है, पेमेंट तो आपको करना ही पड़ेगा हर हाल में। अगर आप पेमेंट नहीं करते हो तो आपके घर वालों को पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। नहीं करते हो तो आपका घर वाला जो है, आपका घर जो है सब कुछ नीलाम कर देंगे। तो आप लोग सब सोच सकते हो कितना खतरनाक तरीके से अभी डरा रहे हैं। अभी के टाइम में कोई भी ऐसा रूल्स नहीं है आरबीआई की तरफ से कि अगर आप Personal Loan नहीं पेमेंट कर पा रहे हो तो ऐसा है कि आपका घर जो है नीलाम करेगा या फिर आपके फैमिली मेंबर्स को चुकाना पड़ेगा। यहाँ पर कहीं पर भी लिखा नहीं है। Personal Loan सिर्फ आपके बेसिस को देखकर ही दिया जाता है, आप जो है क्या काम करते हो, जो भी काम करते हो उसके बेसिस में दिया जाता है, ठीक है। जो लोन लिया है, ठीक है, बोरोवर जो है ठीक, जो बोरोवर है सिर्फ उनके पर्सनल डिटेल्स पे लोन प्रोवाइड करते हैं, वो कहाँ पर काम करता है, ठीक है, क्या करता है क्या नहीं करता है, वो यहाँ पर पूछकर लोन प्रोवाइड करता है। इसका मतलब ये नहीं है कि वो घर वालों को बोलेगा कि घर वालों को पेमेंट करना पड़ेगा, वो सिक्योर्ड लोन में होता है, ठीक है। सिक्योर्ड लोन अगर होता है तो वहाँ पर होने का चांसेस है, घर बार नीलाम हो सकता है या फिर घर वालों को पेमेंट भी करना पड़ सकता है। लेकिन यहाँ पर अगर Personal Loan है तो कोई भी ऐसा चीज़ नहीं है, ऐसा कर नहीं सकता। आरबीआई का कोई भी रूल्स नहीं है। आप लोगों को डराने के लिए ये चवन्नी छाप कुछ भी बोल सकता है, आप लोगों को डर लग सकता है, यहाँ पर आप लोगों को लग सकता है हाँ सच में ऐसा कुछ आरबीआई का रूल्स होगा, लेकिन आप लोगों को बता दो रिसर्च करने के बाद पता चला है कि ऐसा कोई भी रूल्स नहीं है, ठीक है, नो रूल्स। अगर आप लोगों को यहाँ पर लग रहा है कि ऐसा कुछ करेगा, आप लोग बेफिक्र हो जाओ, क्योंकि यहाँ क्योंकि यहाँ पर जो भी है आप लोग Personal Loan लिए हो, ठीक है, अगर आप नहीं भी चुकाते हो तो भी ये जो है कुछ भी नहीं आपका कोर्स कर सकता। मैं आप लोगों को गारंटी के साथ बता रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट गारंटी, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को कुछ भी नहीं कर सकता, बस आप लोगों को यहाँ पर डरना घबराना नहीं है। और आप लोगों को यहाँ पर अलग अलग तरीकों से ये लोग डरा सकता है कि आप लोगों के घर बार नीलाम कर देंगे, आपका घर से सामान उठा के लेके चले जाएंगे, वहाँ पर ये सब चीज़ें कर ही नहीं सकता, ठीक है। आप लोगों को इससे डरना नहीं है, इस जो भी एसएमएस आए, कॉल्स आए, बस आप लोग उसको इग्नोर करो, ठीक है। वो जो भी है आप लोगों को डरा कर पैसा लेने के लिए कोशिश करेगा, आप लोग बस इसको इग्नोर करते जाओ। एक टाइम में आप लोग देखना इससे निकल जाओगे धीरे धीरे करके, टाइम लगेगा थोड़ा, सभी चीज़ों में टाइम लगता है, ठीक है। जो चीज़ होता है वो होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, ठीक है, चुटकी में पाँच मिनट के अंदर हो जाता है वो चीज़। लेकिन जो चीज़ हो गया है उसको सुधारने में वक्त लगता है, कितना टाइम लगेगा वो किसी को भी नहीं पता, किसी का जल्दी हो जाता है, किसी का टाइम लगता है, तो टाइम लगेगा, लेकिन आप लोग निकल जाओगे, ये मैं आप लोगों को गारंटी दे रहा हूँ। आप लोग बस अपना ध्यान रखो, आप लोग अपना काम करो, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। बस ये सब जो है चीज़ें आप लोगों के साथ होने वाला है, जो चवन्नी छाप है, ठीक है, बस वही आप लोगों को इस तरीके का चीज़ों से डराने का कोशिश करेगा। बस आप लोगों को समझना है भाई वो चवन्नी छाप है। पुलिस बन के भी कॉल करवाते हैं कभी कभी, एडवोकेट बनकर भी कल कॉल करते हैं, कभी जज बनकर कोर्ट से कॉल करवाते हैं कभी कभी, इस तरीके की चीज़ें करते हैं। लेकिन आप लोगों को डरना नहीं है कि वो ऐसा कर देगा कुछ, आप लोगों को समझना है जो भी कर रहा है वो फालतू का चीज़ें हैं, फेक है, नोटिस है, फेक है, ठीक है। फाड़ो फेंको, कुछ भी दिक्कत नहीं है, जब पैसा होगा टाइम लेके पेमेंट कर देना है, कोई दिक्कत नहीं होने वाला आप लोगों के साथ। दोस्तों I hope कि इस वीडियो से आप लोगों के साथ जो भी इन्फॉर्मेशन शेयर किया है वो अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है। अगर सही लगा है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें, सब्सक्राइब बटन प्रेस करना ना भूले। तब तक के लिए चलते रहो, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।